Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी स्ट्रेटजी लेके आया हूं। आज जो है खाली एक दिन बच गया, कल आपका accountancy का exam है। कैसे उसकी प्रिपरेशन करेंगे वो सोचना है। देखो, अब ये सोचना नहीं है कि मेरे को डर लग रहा है, मेरे से क्वेश्चन नहीं निकल रहे, वहां पर क्या होगा, ये कुछ नहीं सोचना। अब आपको प्लानिंग करनी है कि कल के लिए कैसे प्रिपेयर होना है। देखो, पूरे साल भर आपने पढ़ा है तो ये तो आप समझ के चलो आपको काफी कुछ आ रहा है। अब उसको लास्ट डे आपने क्या करना है, ऐसा नहीं है कि किसी एक चैप्टर के ऊपर लिया और उसके क्वेश्चन सॉल्व करने लग गए, वो नहीं करना। देखो कैसे करना है, सुनो। जो पहला चैप्टर आपका, तीन बुक हमारे पास है, पहला चैप्टर है पार्टनरशिप का, किस तरीके से रिवाइज करोगे वो बताता हूं आपको। पहले चैप्टर को उठाओ, देखो पहले चैप्टर का जो फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप है उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लो, बड़े आराम से आपको समझ आ जाएगा। तीन पार्ट में आपने कैसे डिवाइड किया, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनता है उसमें। एक टॉपिक उसके अंदर आ रहा है पास्ट एडजस्टमेंट का, एक टॉपिक आ रहा है guarantee of profit to partner. पहले पी एंड एल अप्रोप्रिएशन को माइंड के अंदर लेके आओ, साथ में रजिस्टर और पेन भी रखना, याद रख लो। प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन कैसे बनता है, क्रेडिट साइड में हम प्रॉफिट लिखते हैं, क्रेडिट साइड में इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स लिखते हैं, डेबिट साइड में क्या लिखते हैं, आईओसी लिखते हैं, सैलरी टू पार्टनर लिखते हैं, कमीशन टू पार्टनर लिखते हैं, जनरल रिजर्व लिखते हैं, और उसके बाद डिविजुअल प्रॉफिट आ जाएगा। अब पी एंड एल अप्रोप्रिएशन से ही देखो आपका कैसे कवर होगा। अब आपको आईओडी पर जाना है कि आईओडी का कैसे कैलकुलेशन हो सकती है। हमें यदि ड्यूरिंग द ईयर दे रखी है और डेट नहीं दे रखी तो हमें सिक्स बाई ट्वेल्व करना है, ऐसे दिमाग में लेके आओगे। यदि रेगुलर ड्राइंग्स करता है पूरे साल के लिए, फिर वो उसमें नोटिस करोगे कि वो बिगिनिंग में करता है, मिडिल में करता है, एंडिंग में, उसका क्या ट्रीटमेंट था। उसमें बिगिनिंग में करता है तो सिक्स पॉइंट फाइव अपॉन ट्वेल्व है, एवरेज पीरियड अप्लाई करना है। मिडिल में करता है तो सिक्स बाई ट्वेल्व है, एंड में करता है तो five point five. Four six month के लिए निकालता है तब क्या करते हैं, क्वार्टर के लिए विड्रू करता है तब क्या करते हैं। तो ऐसे देखो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन भी बन गया आपका और आपका आईओडी का ट्रीटमेंट भी आपको निकालना आ गया। अब लेट करो आप क्वार्टरली ड्राइंग्स का जो है फार्मूला भूल गए कि क्या था, फिर वो फार्मूला रजिस्टर पर नोट कर लो, मेरे को आईओडी में ये प्रॉब्लम आई, तो अब आईओडी का खाली ट्रीटमेंट में क्वार्टरली पे चले जाओ, आईओसी के ऊपर आ जाओ, कैसे कैलकुलेशन करते हैं। हमेशा ओपनिंग कैपिटल पर interest on capital find out करेंगे, फिर ये ध्यान रखेंगे कि यदि एडिशनल कैपिटल है तो उस पर भी इंटरेस्ट देना है तो वो भी इंटरेस्ट देंगे। इसी तरीके से फिर आईओसी के अंदर चले जाओ, आईओसी के अंदर पॉइंट को जरा दिमाग में लेके आना है। यदि लेट करो प्रॉफिट कम आ गया तो क्या आईओसी पूरा देंगे? नहीं, तब क्या देंगे, आईओसी रेशियो के अंदर यानी कि क्लेम रेशियो के अंदर देंगे, जिसको एक्सपेंस रेशियो बोलते हैं। तीसरा पॉइंट आईओसी से ही है। देखो अभी मैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन ही बता रहा हूं, आपका प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन भी तैयार हो रहा है और साथ में उसमें जो पॉइंट आ रहे हैं छोटे छोटे, आईओडी की कैलकुलेशन कैसे थी वो पूरा हो गया। इधर आईओसी करने लगे, आईओसी जब आप करने लगे तो आपने देखा नेट लॉस आ गया और नीचे प्रोविजन में था कि आईओसी देना है, तब आईओसी दिया ही नहीं जाएगा। ऐसे दिमाग में ये सारे पॉइंटों को लेके आओ, तो अब आपका पी एंड एल अप्रोप्रिएशन इसमें क्या हो गया, प्रिपेयर हो गया।
सैलरी टू पार्टनर है, अच्छी तरह से नोट करना है कि वो पर एनम दे रखी है, पर मंथ दे रखी है, या क्वार्टरली दे रखी है, या हाफ ईयरली दे रखी है। तो अब आपका सैलरी का भी पॉइंट कवर, ये चीज समझ आई। फिर उसके बाद आप आ गए कमीशन। तो जो पार्टनर को कमीशन देना है, कुछ लिखा तो नहीं है कि आफ्टर चार्जिंग है तो बिफोर चार्जिंग अप्लाई होगा, तो टेन अपॉन, मान लो टेन परसेंट का रेट है तो टेन अपॉन हंड्रेड हो गया। ऐसे चैप्टर को आपने रिवाइज करना है, हर चैप्टर को। जर्नल रिजर्व का भी बड़ा ध्यान से देखना है। लिखा हुआ है कि जर्नल रिजर्व में टेन परसेंट ट्रांसफर करना है नेट प्रॉफिट का, या कई बार लिखा होता है डिविजुअल प्रॉफिट का, तो देखो जर्नल रिजर्व भी हो गया। आपको पी एंड एल अप्रोप्रिएशन भी बनाना आ गया, और जो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में छोटे छोटे आइटम्स थे, जैसे आईओडी है तो आईओडी के ट्रीटमेंट भी हो गए, आईओसी से रिलेटेड भी पॉइंट कवर हो गए, कमीशन पार्टनर को देना था तो बिफोर चार्जिंग तो नहीं है, कहीं आफ्टर चार्जिंग तो नहीं है, वो भी कवर हो गया। सैलरी था तो सैलरी पर मंथ थी, क्वार्टरली थी, हाफ ईयरली थी या पर एनम थी, ये पॉइंट कवर हो गया। जर्नल रिजर्व में ट्रांसफर करना है तो ये कवर हो गया। तो कितनी देर लगी पी एंड एल अप्रोप्रिएशन करने में? दस पंद्रह मिनट में आपका पी एंड एल अप्रोप्रिएशन हो गया। पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में आने वाली आइटम थी, उनके भी आपको पॉइंट रिमाइंड हो गए। ऐसे चैप्टर को रिवाइज करना है। इसमें जो पॉइंट पे आपको प्रॉब्लम आई उसको रजिस्टर में नोट कर लिया। उसके बाद आगे चलो पास्ट एडजस्टमेंट में आ गए। अब पास्ट एडजस्टमेंट में जब आप आ गए तो पास्ट एडजस्टमेंट में क्या है, या तो ओमिशन हुआ होगा, तो ओमिशन हुआ है तो सेम साइड लिखते हैं, याद रख लो। एरर वाले पॉइंट पे आ जाओ। यदि आपसे एरर हो गई तो एरर में अब आपने ये देखना कि हमने उनको आईओसी या आईओडी ज्यादा दे दिया या कम दे दिया, तो उसके हिसाब से उनके प्लेस चेंज कर देने हैं। आपने कम दे दिया तो सेम साइड रहेगा, ज्यादा दे दिया तो रिवर्स कर दो। ऐसे आपका पास्ट एडजस्टमेंट कवर हो गया। जर्नल एंट्री कैसे बनती है वो टेबल दिमाग में लेके आनी है कि यदि हमने आईओसी ज़्यादा दे दिया तो रिटर्न बैक करेंगे। फिर कई बार उसमें प्रॉफिट दे रखा है तो प्रॉफिट चेक कर लो कि प्रॉफिट रिटर्न बैक करना है या नहीं करना। जनरली आपको प्रॉफिट गिवन होगा प्रॉफिट एडजस्टमेंट में, लेकिन वो रिटर्न बैक करते नहीं है। कब करते हैं? आपने प्रॉफिट को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे रखा था, लेकिन नीचे लिखा गया जो प्रॉफिट आपने डिस्ट्रीब्यूट कर लिया बाय मिस्टेक इक्वली कर दिया, इस केस में प्रॉफिट भी रिटर्न बैक होगा, तो पास्ट एडजस्टमेंट भी आपका कवर हो गया। फिर गारंटी पे आ जाओ, guarantee of profit to partner, उसमें क्या क्या करते हैं दिमाग में लेके आओ। भाई प्रॉफिट लिखेंगे पहले, जो है तीनों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, जिस पार्टनर को गारंटी दी है उसको कोई डेफिशिएंसी आ रही है तो कौन कवर करेगा, कुछ नहीं लिखा तो आप दिमाग में लेके आओ। फिर फर्म करती है यानी कि रिमेनिंग पार्टनर करेंगे, और कौन सी रेशियो में करेंगे, कुछ भी नहीं लिखा तो जो उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो थी। कई बार ये लिखा होता है कि जो गारंटी देंगे वो इस डेफिशिएंसी को इस रेशियो में कवर करेंगे, तो ये दिमाग में लिया कि तब ऐसे करते हैं। कई बार यह पर्सनली एक पार्टनर कवर करेगा तो एक को कर देंगे। अब गारंटी पे ही आ गया हो, और क्या इसमें एडवांस बन सकता है? भाई आपने प्रॉफिट आया, लेकिन प्रॉफिट उतना ही आया जितनी हमने एक पार्टनर को गारंटी प्रोवाइड करी थी। तो ए और बी यानी कि मान के चलो सी को गारंटी दी, तो ए और बी को आपने कुछ भी नहीं देना, direct amount P and L appropriation में सी लिख दो, खत्म।
अब क्या हुआ, आपका जो है नेट लॉस आ गया, तो नेट लॉस में कैसे करते हैं, नेट लॉस तो डेबिट में लिखते हैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में, उसके बाद टू सी कर दो जिसको गारंटी दी, और जो टोटल बना वो क्रेडिट साइड में में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, तो ऐसे ही कवर हो गया। तो ऐसे आपको हर चैप्टर को देखो, अभी मैंने आपको कराया, मेरे को पांच मिनट भी नहीं लगे कराने में आपको, ये आपका पूरा फंडामेंटल देखो कवर हो गया। भाई पूरे साल भर आपने पढ़ रखा है तो आपको इतनी तो अब नॉलेज होगी कि भाई इसके अंदर ये करते हैं और इसमें ये करते हैं। अच्छा लेट करो आप स्किप कर रहे हो कि ये पॉइंट मेरे को नहीं आ रहा, तो उस वाले पॉइंट के जो है चार पांच क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो। अच्छा उसके बाद ऐसे ही अगले चैप्टर को रिवाइज करना है। आप याद रख लेना, अपने साथ रजिस्टर जरूर रखना, साथ में पेन रखो, जैसे ही किसी पॉइंट पर अटकते हो उसको मार्क कर लो कि मेरे को फंडामेंटल में इस चीज में दिक्कत आई, तो उसके आप जो है कुछ पांच सात क्वेश्चन कर लो। सारे क्वेश्चन अब नहीं हो पाएंगे, ध्यान रख लेना, कहीं आप सोचो कि मैं फंडामेंटल उठाऊं और उसके क्वेश्चन करने लग जाऊं, फिर तो हमसे एक चैप्टर भी कवर नहीं होगा आज के दिन। हमने तो आज सब कुछ ही कवर करना है, और बेसिकली क्या करना है, हमने पॉइंट्स को ही तो देखना है, क्वेश्चन तो हमें आ ही रहे हैं करने। ये थोड़ी है कि question P and L appropriation ही नहीं बनाना आ रहा। भाई बनता क्या है, क्रेडिट साइड में नेट प्रॉफिट लिखते हैं, क्रेडिट साइड में आईओडी लिखते हैं, डेबिट साइड में चार आइटम लिखते हैं, ऐसे याद रखना है। तो इससे आपको चैप्टर कवर हो जाएगा। ऐसे ही आपने दूसरे और चैप्टर कवर करने हैं, तो ये चीज क्लियर हो गई। बाद आपने क्या करना है, एक तीन घंटे का पेपर लो जिसकी आंसर की भी अवेलेबल हो, चाहे नेट से ले लो, चाहे जहां से भी आपके पास अवेलेबल हो, वरना आपके पास सैंपल पेपर ऑलमोस्ट सभी के पास है। सॉल्यूशन देखने नहीं है आपने, पूरा क्वेश्चन पूरे के पूरे पेपर को जो है सॉल्व करो। उसके बाद जो है ये अपने आप सेल्फ एनालिसिस करो आंसर की से कि इसमें मेरे से क्या क्या मिस्टेक हुई। लेट करो थोड़ी सी मिस्टेक हुई तब तो वो तभी रेक्टिफाई होंगी। उन उन चैप्टर को मार्क कर लो कि इस चैप्टर मेरे को इस पॉइंट में दिक्कत आई, तो उस टाइप के पॉइंट को रिवाइज कर लो। तो इस तरीके से आपने प्लानिंग करनी है। तो ये चीज समझ आ गई। उसके बाद जो है जो जो पॉइंट आपको अच्छे लगते हैं उनको रजिस्टर में साइड में नोट करते जाओ। वैसे मैं पूरी कोशिश है एक और वीडियो भी लेके आऊंगा मैं आपके लिए, जिसके अंदर हर चैप्टर में मोस्टली जिन पॉइंट में मिस्टेक होने के चांसेज बनते हैं उस टाइप के पॉइंट आपसे डिस्कस करेंगे, तो आप उस वीडियो को भी जरूर वॉच कर लेना। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। जो मैंने आपको बताया आप कोशिश करो ये फॉलो करो, आपके जो है जितने आप सोच रहे हो, जो आपका टारगेट है वो जरूर अचीव होगा। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thanks for watching my video.